एलो एब्रेवन दिस इस मेहों बसन और आज के इस वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूँ एक बहुत जाथा को सबस्राइब दिसकस करें तो डिसकस करेंगे But फिजिक जाव चैप्टर 3 से इस इस्वेस और सब्सक्राइब में स्टार्ट करेंगे पवाइना जो पीडियों प्सक्रणाब है इसनी वीप्यारत इन्ट१ियों में सुंतिक करणे में अकिता, ने कहते है już सी요 So suppose हमारे पास कोई function , कोई function ही ओर उसका शर्ण है जब आपको एक चालबेट करना होका है यहां से हम से इस ट्राइब फॉंक्शन काहां एक एरिया फाइंड आउट रहते हैं और भी इसके लाब बहुत सारे फॉंक्शन होते हैं और भी बहुत सारे एप्लिकेशन हैं सिर्फ एरिया फाइंड आउट इनके के लिए नहीं हम सुनुच करते हैं पर इसके बहुत सारे अप्रिकेशन है, ठीक है, तो इसमें हम करते कैसे हैं, यह जो हम सपोस कर लेते हैं, कि मेडे पास कोई, मैं इसके जो यह पूटल यह फांड आउट करना है, कहां से बात है, मैं सब उसके लिए तो एस है, और एस उपर टू बीतर, यह इसकी बांड रग तो मैं इसको area calculator में के लिए हैं, मैं जब लेता हूँ, इसके small-small partner divide कर लेता हूँ, मैंने इसका small strip consider किया है, जिसका थेखने से dx, और इसकी जो length होगी, आप उसमें में बुच्चों कि यह बहुत पर शरूप यहांपर, तो यह length आप उसमेंट y के उपर में इस strip के लिए consider क अगर मैं total A, K की बात करूँ, इस सारे area क मैं, small-small partner में divided कहता हूँ, सारे small-small partners को, 1 Ic strip आप्सмींट आपDRODcnE सारे area को to add, जो this area कि use कर थे है that is integration, क्या है उस करें के integration और integration का symbol क्या होता है इसको जिस सब्सा हम रिपिर जाने काते है ठीके, so total area क्या हो जाएगा अगर अब बाद को total area का so total area हो जाएगा integration of d a means सारे जो small small part में divide जाएगा हम उसके total calculate करना है ता हम सारे small small part में add कर देगा da का value होता है, so integration हो जाएगा by to ds यही क्या हमाना integration होता है आप किस करीके response solve कर लेगे अब कैसा solve करके उसके लिए हम उसको और discuss करते है इसके limit कहां तक है तो apps के limit a to b हमने integrate करना है, तो limit भी use कर देगे सारे questions में limit नहीं गरिप होती है कुछ questions में limit होती है अब अगर हम बात करें, इसक लीटो 53 ही न ही होता है क्या हम इस ऐसी जलाओं पर इसको use करते है बात करते, कड़े कैसे integration तो integration के तो कुछ formula है, हमों को यहां पर लिखेता हम ठीके, integration के кुछ formula है मोंको यहां पर लिखेता हम और उनको क्या है, कि हम कैसे नूज करने हो को मापने है सबसे पहला formula जो इसमें सबसे जाते हैं यूज होता है that is integration of x-k power hand into dx मैंने कोई function है और वो क्या है x-k power hand into dx ये x-k power hand है इसका आपको integration करना है with respect to x तो इसका integration करते है, integration of x-k power hand with respect to dx इसका तो formula होका है जहाब प्लस, प्लस एक को इसके सब्सक्सिशन मैंक, उसकी तुम्स के इसके सब्सक्राद कहना है यह जो कॉंस्त आप स्णविकि अँप yenक्तिक प्रोप्रों को डए कि मैं अशन्य तरा पापटे है आपको पको पता करें कि इसका पैलtał ह्वाता है कॉंस्टेंट इंटिग्रेशन कहां पर जो आता है C, इसकी जो value find out करें कि हमारी questions में को कोई हो कोई condition देगा, उस condition को अपलाई करके आप constant of integration का value find out करें यह formula दया नहीं कि x to power and dx का कि integration जाता है, x to power and plus 1 over and plus c एक और में कोई constant function है, by equal to क्या है, कोई constant है, मैंने suppose करें k constant, अब इसका integration करना है, means integration करना है आपको देगा with respect to x, तो constant को आप integration से बाहर निकाल देते हैं, अब यहां पर क्या हो जाता है, 1 into dx, 1 को बच्चे हों दे सकते हैं, integration x to power 0 to dx, अब simple पिर से इसी formula को अपलाई करेंगे, तो इसका integration हो जाएगा k, x की power 0 plus 1 over 0 plus 1, mean k और क्या हो जाएगा x, तो अगर कोई constant like this लिखा है, k into dx इसका integration, तो k को तो बाहर जिखा लिए, आप क्या ओचा, dx और dx का integration हो जाए, x, mean इसका integration क्या हो जाएगा k, x, is it clear? तो यही दो formula हैं, जिसका पूरे physics में use होना है, इसका एक और formula है, जिसको हम use करते हैं, suppose करते हैं, मेरे पास फूर्फ function है, और वो क्या है, addition का subtraction की formula है, like this, अब मुझे इसका integration करना है, with respect to x, एक function y है, और उसका integration करना मुझे with respect to x, तो क्या से करना है, a plus minus b का, अबर मैं x की respect में integration करूं, तब क्या हो जाएगा, integration of a into dx, plus minus integration of b to dx, means या अलब को फूर्फ function addition के subtraction की formula है, तो उनको अलगा-लग integration करके add and subtract कर सकते हैं, ठीक है, यही formula है, आपके physics में use होते हैं, इसके अलाबा को स्टिक्रोमेंट की functions है, उनके भी integrations का यूज होता है, कहीं कहीं, उसको देख लेते हैं, मैं formula लेते हैं, direct formula आप देहां लेके, और उसकी x सेज़को में इनके पाउरम सोर्व होते हैं, तब आपको अहुज होता है, integration of sin x into dx, sin x का x के respect में क्या हो जाएगा integration, minus cos x plus constant of integration को आते हैं, integration of cos x into dx के क्या हो जाएगा, sin x, integration of cos x into dx के integration of sin x plus constant of integration, और मैंने पहले उसका constant of integration आ रहा है, इसका value उसका find out करेंगे, जो constants में आपको numerical problems में इसका value find out करेंगा, उस condition को use करके हम सीका value find out करेंगें, बच्छो कभी कभी हम definite integral use करते हैं, constant integration use करते हैं, definite integration, definite integration में जब हम integrate करते हैं, तो उसका limit हमको given होता है, कि यहां से यहां तक आपको calculate करना है, जो भी integrate करना है, ठीके, so उसका जब आपको limit given होता है, तो उसके इसमां constant of integration use नहीं करते हैं, ठीके, चुकि उसमां already उसकी condition given है, कैसे definite integration हम करते हैं, चलिए देखते हैं, okay, so definite integration में जब होता है, like this, होगा, suppose करेंगे हमने integrate करना है, x square का, into dx, इसकी limit दे रहते होगी, x के limit आपको यहां से यहां तर integrate करना है, तो हमको सब्सक्राइब करना है, तो इस तरिफिका कर इतना limit आपको गिलिक किया है, कि आपको x करें यहां से यहां तर integrate करना है, इसका मदब क्या है, integration of x square with respect to x, ठीक है, और x की limit महां से नातर है, 1 to 2 तक ही आपको integrate करना है, function हो साकता, आपको अपकर भी हो, तो उस case में इसका integration कैसे करते हैं, simply यह formula है, इसको use करके हम, integrate करेंगे, definite integrate करेंगे, limit की नखी है, तब constant of integration use नहीं करेंगे, तो इसका integration के अज़र x की पावर होना है, e power integral हो जाईगी, और के अज़र x की पावर 3, सरी सकते हैं, 2 plus 1, upon 2 plus 1, constant of integration नहीं आएगा, जो limit divin आवेंचो, उसको ऐसे put करते हैं, 1 to 2, अब क्यों आज़र x के integration, x वेश्चों की पावर तेरी, upon तेरी integration limit, 1 to 2, अब यह जो limit दे रखिए, इसका अठाट रहें, तो अचले इस limit को हम x के place के put करते हैं, यह जो limit होती है, इसको बोलते हैं upper limit, और यह है lower limit, ठीक है तो पहले upper limit को put करेंगे, फिर minus sign के साथ lower limit को put करते हैं, ठीक है कैसे करते हैं, so x के place नहीं के पावर देता हम 2, 2 का की हो upon 3, फिर minus sign आएगा, फोग लेगा, और lower limit को put करेंगे, 1 का की हो upon 3, आगी sort कर लेते हैं, तो यह कितना हम देगा, 2 यह, 8 upon 3, minus 1 upon 3, और इसका value जाए 7 upon 3, so definite integration को हम कैसे solve करते हैं, यह आपको clear होगा, okay, limit को कैसे put करते हैं, यह भी आपको clear होगा होगा, तो इस पे based on a bigger problem solve करेंगी, तब हम इसको और easily clear करेंगे, okay,